नमस्ते, आदाब, सलाम। Healthy hum की आज की वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जब भी आप pregnant होते हैं या कोई भी महिला आस पड़ोस में pregnant होती है, अगर आप उसे सवाल पूछेंगे कि इस वक्त आपके मन में क्या विचार है, तो वो यही बोलेंगे कि लड़का होगा या लड़की, मैं कंफ्यूज हूँ, मैं जानना चाहती हूँ कि क्या है। हम ये नहीं कहेंगे कि अगर वो ये जानना चाहती है तो ये गलत है, बट सभी को इच्छा होती है कि वो जाने कि क्या है। साथ ही साथ में ये भी वो इच्छा जाहिर करती है कि उसका जो बच्चा है वो स्वस्थ हो। आज की वीडियो इसी से रिलेटेड है। मैंने पहले वीडियो शेयर की थी जिसमें बताया था आपको कि अगर आपके गर्भ में लड़का है या किसी भी के गर्भ में लड़का है तो उसका सिम्टम्स क्या है। आज की वीडियो उससे थोड़ी उल्टी है, यानी कि आज की वीडियो में बात करेंगे कि अगर गर्भ में लड़की पल रही है तो उसके सिम्टम्स क्या हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक मैं बात कहना चाहूँगी कि ये सिर्फ जो धारणाएं हैं कुछ लोग बताते हैं वो है, ये कोई भी साइंटिफिक इनका रीज़न नहीं है। इसको आप एज अ मतलब इंजॉयमेंट ले, कोई इससे सीरियस ना ले। तो यही सब कहते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले तो प्रॉब्लम हो जाता है कि सुबह की बीमारी, यानी कि अगर लड़की है तो मॉर्निंग सिकनेस बहुत ज़्यादा होती है, साथ साथ में सूजन बहुत ज़्यादा आ जाती है। ये अध्ययनों में माना है, लेकिन ये कोई अभी इसका साइंटिफिक प्रूफ नहीं है। दूसरा होता है मूड स्विमिंग बहुत ज़्यादा होता है, यानी कि कभी रोना कभी हंसना, इस तरीके की मूड स्विमिंग बहुत होती है कुछ महिलाओं में जब वो pregnant होती है। तो ये भी एक सिम्टम माना जाता है कि हो सकता है कि गर्भ में लड़की हो। तीसरे सिम्टम की अगर बात करें तो चीनी खाने का बहुत ज़्यादा मन होता है। ऐसा भी माना जाता है कि जिनको लड़की हुई है, साइंटिफिकली तरीके से नहीं माना जाता, बट रिसर्च के हिसाब से माना जाता है कि जो लड़कियां होती हैं जब वो गर्भ में होती है तो चीनी खाने का बहुत ज़्यादा मन होता है, साथ ही साथ में मीठा खाने का बहुत ज़्यादा मन होता है जब लड़की होती है। बट ये मेरे बहुत से जानने वालों के उसमें ये चीज़ गलत बैठी है कि मीठा खाने का बहुत मन करता है। फिर आता है फोर्थ कि ये तनाव, इंसान को बहुत ज़्यादा तनाव रहता है, टेंशन सी में वो थोड़ा रहता है, तो ये भी एक सिम्टम माना जाता है कि गर्भ में लड़की है। बट ये इसलिए भी कभी-कभी हो जाता है कि किसी को फर्स्ट pregnancy है, किसी को सेकंड pregnancy है, तो ये भी किसी किसी के तनाव का कारण बन जाती है। बट मैं यही कहूँगी कि अगर आप pregnant हैं तो बिल्कुल भी तनाव ना लें। फिर आता है कि अगर लड़की होती है तो रंगत में निखार आ जाता है, यानी कि माना जाता है कि माँ को बेटी जो है वो सुंदरता प्रदान करती है, यानी कि आपकी स्किन में, आपके चेहरे पे चमक आ जाती है। इस तरीके के कुछ सिम्टम्स हैं जो माने जाते हैं कि लड़की का ये एक उदाहरण है। फिर है आपको स्लेट पेंसिल वगैरह ऐसी चीज़ें खाने का बहुत ज़्यादा मन होता है, तो ये भी एक सिम्टम होता है कि हो सकता है कि गर्भ में लड़की हो। उसके बाद एक और सिम्टम मैं शेयर करना चाहूँगी, स्किन जो होती है वो ऑयली हो जाती है, कई बार जिनकी बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन होती है वो भी ऑयली हो जाती है, साथ ही साथ में जिनकी हेयर अच्छे हैं वो भी ड्राई हेयर हो जाते हैं। लास्ट सिम्टम जो माना जाता है कि लड़कियों की जो धड़कन होती है कंपेयर टू बॉयज़ वो ज़्यादा तेज़ होती है, 140 से प्लस अगर है तो वो एक लड़की होने का सिम्टम माना जाता है। तो ये भी एक सिम्टम हो सकता है कि, कि घर में लड़की हो। आप किसी भी चीज़ का इसमें टेंशन मत लीजिएगा, ये सिर्फ एक कही सुनी बातें हैं, ये बहुत से मैटर्स में सही मानी जाती है बट बहुत से में ज़रूरी नहीं होता कि ये सही मानी जाती है। तो मैं यही कहूँगी कि इन चीज़ों में ना पढ़ के आप इसको एक एज अ इंजॉयमेंट लीजिए और स्वस्थ रहिएगा, खुश रहिएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलेगा। साथ ही साथ एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आपकी कोई रिक्वेस्ट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं अपनी वीडियो से रिलेटेड। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye. Thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।